आज के वीडियो में बात करेंगे cowper's ग्रंथियों के बारे में कि ये क्या होती हैं और इसका एक दूसरा नाम है बल्बो यूरिथ्रल। तो आइए समझते हैं इसको। तो ये ग्रंथियां जो है छोटी होती हैं एवं अंडाकार होती हैं और प्रोस्टेट ग्रंथियों के ठीक पीछे होती हैं। ये क्या करती हैं cowper's ग्रंथियां? गाढ़े और पारदर्शी, इसके साथ में चिपचिपे हल्के क्षारीय द्रव का स्राव मूत्र मार्ग में करती हैं। तो ये जो cowper's ग्रंथियां हैं ये गाढ़े रंग के, पारदर्शी, इसके आर पार देखा जा सके, लसलसा सा यानी चिपचिपा, हल्का क्षारीय, तो क्षारीय और अम्ल, तो ये पीएच के आधार पे इसको बताते हैं। तो पीएच मान एक से लेकर चौदह तक नापा जाता है, एक स्केल होता है। तो अगर किसी का पीएच मान सात है, मतलब एक से चौदह की बात हो रही है, तो जैसे यहाँ से एक से स्टार्ट है, यहाँ पे चौदह है, तो उसके बीच में सेवन का मतलब है ये क्षारीय है, ठीक है। अगर अगर नीचे जाता है तो वो तेजाबी है यानी अम्ल है। अगर सात के नीचे मिलता है तो वो अम्ल है सभी, और जितना कम होगा उतना ही ज़्यादा अम्लीय होगा, उसमें उतना ही ज़्यादा तेजाबीपन होगा, और ऊपर जो जाएगा तो उसमें उतना ही क्षारीय होगा। तो कह रहे हल्के क्षारीय द्रव है, इसका मतलब इसका पीएच मान सात के आसपास में होता है। और ये क्या होता है, मूत्र मार्ग में स्रावित करती है इस पदार्थ को। cowper's ग्रंथियाँ जो यूरिन वाली नली है जहाँ से यूरिन पास होता है वहाँ पर ये निकालती हैं क्षारीय द्रव को, जो कि चिपचिपा है, पारदर्शी और गाढ़ा है। यह स्राव मैथुन के समय मूत्र मार्ग को क्षारीय एवं चिकना करता है। अब यो जो स्राव निकलता है cowper's ग्रंथियों द्वारा, तो इनका एक दूसरा काम है कि जब सेक्स होता है तो उस समय जो मूत्र मार्ग है, यूरिन जहाँ से पास होता है ट्यूब से, उसको क्या करेगा, उसको क्षारीय एवं चिकना बनाएगा। क्योंकि देखिए जब यूरिन उस ट्यूब से निकल रहा है, जहाँ से पेशाब निकलता है, तो उसमें अम्लीपन रहता है, अम्ल रहता है, तेजाबीपन रहता है। अब जब उसको सेक्स करना है तो उस समय उसको ये वाली ग्रंथियाँ क्या करेंगी, स्राव निकाल करके उसको क्षारीय और चिकना बनाएंगी, यानी उसकी अम्लीयता को ख़त्म करेंगी। ख़त्म इसलिए करते हैं क्योंकि अगर वो नहीं, अम्लीयतापन नहीं ख़त्म किया जाता है तो जो वहाँ से अभी शुक्राणु निकलने हैं आगे जा कर के, सेक्स के दौरान जो शुक्राणु निकलने हैं तो वो वहीं पर ख़त्म हो जाएंगे, वो फीमेल की बॉडी में नहीं जा पाएंगे वेजाइना में। तो इसलिए उसके अम्लीपन को ख़त्म करते हैं और क्षारीय बनाते हैं, साथ में चिकना बनाता है, यानी स्मूथली आसानी से शुक्राणु वहाँ से आगे बढ़ सके, जो मूत्र मार्ग में मूत्र की अम्लीयता को समाप्त कर देता है। यह मादा की वेजाइना को भी चिकना करके मैथुन क्रिया में सहायक होता है। तो cowper's ग्रंथि से जो जो स्रावित होता है, ये एक और काम भी कर रहा है कि फीमेल के बॉडी में जा करके वहाँ पर चिकनापन प्रदान करता है और सेक्स के दौरान प्रॉब्लम ना हो, ईजिली जो है सेक्स हो जाए। जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है मेल का, वहाँ पर ज़्यादा घर्षण ना हो, और दूसरा जो स्पर्म है, जो शुक्राणु है, उनको भी ईजिली वहाँ से निकलने में आसानी हो। तो इसको चित्र के द्वारा भी देख लेते हैं cowper's granthi को। तो यहाँ पर बात की गई थी कि छोटी ग्रंथि अंडाकार प्रोस्टेट के ठीक पीछे होती हैं। तो देखिए ये वाला पार्ट है मूत्राशय, यानी इसमें मूत्र इकट्ठा होता है, और ये वाला हिस्सा ही प्रोस्टेट होता है। और प्रोस्टेट के ठीक नीचे ही बताया गया है ना यहाँ पर कि ये देखिए प्रोस्टेट ग्रंथियों के ठीक पीछे होती है। तो ये प्रोस्टेट ग्रंथि है और इसी के ठीक पीछे यहाँ पर cowper's granthi होती है। तो ये यहाँ से केमिकल को निकालती है और ये जो बनी है मूत्र नली बनी है, यहीं से यूरिन पास होकर के जाता है। तो ये अपने केमिकल का स्रावित करके इसके अम्लीय माध्यम को ख़त्म करती है ताकि स्पर्म जो है आसानी से यहाँ से आगे जा सके।